रुपए 3 लाख का 85 पैसे के हिसाब से 4 साल का ब्याज कितना होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अक्सर हमारे सामने क्या आता है, ये ब्याज का हिसाब हमारे सामने आता है। जैसे कि मान लीजिए हमने बैंक से लिया हुआ है या फिर कहीं पे पैसे उधार लिए हैं या दिए हैं, तो वहां पर हमें ब्याज की सबसे ज्यादा जरूरत पड़ती रहती है। तो आइए देखते हैं कि यहाँ पर 3 लाख का 85 पैसे के हिसाब से 4 साल का ब्याज कितना होगा। तो देखिए क्या होता है, जो तमाम कंपनियां होती हैं, जो माइक्रो फाइनेंस आजकल आप देखते भी हैं कि हर जगह जो है पैसा इकट्ठा 10, 20, 50, 100 ले लेते हैं और उसके बाद क्या होता है, हर हफ्ते हफ्ते देते हैं। तो वो लोग जब भी ब्याज बताते हैं तो वो पूरा पूरा सालाना ब्याज न बता करके इसी तरह से पैसे में ब्याज बताते हैं, जिससे कि लेने वाले को एकदम हल्का लगे कि क्या ब्याज लग रहा है, 85 पैसे क्या है। लेकिन जब आप उसको सालाना में कैलकुलेट करेंगे तो वो 10 के करीब करीब हो जाएगा। तो जैसे इसी क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं, तो चलिए आइए देखते हैं कि हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे और इसका ब्याज हम कैसे निकालेंगे। ठीक है, तो यहां पर देखिएगा, यहां पर देखिए, अगर यहां पर 3 लाख का 85 पैसे के हिसाब से, तो यहां पर देखिए जो मूलधन है वो कितना है, यानी कि जो दिया गया या लिया गया धन है, मूलधन कितना है, 3 लाख रुपए। ठीक है, ब्याज दर कितना है, तो देखिए ब्याज दर यहां पर है 85 पैसे। और ये जो भी ब्याज बताया जाता है ये महीने के हिसाब से जो है उसको डिवाइड करके बताया जाता है। तो ये प्रति माह है, क्या है, 85 पैसे प्रति माह है। ठीक है, हमारा समय कितना है, समय यहाँ पर है 4 साल। कितना समय है, 4 साल का टाइम यहाँ पर है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए कि जो हमारा सूत्र होता है ब्याज का, वो क्या होता है, साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा 100। ठीक है, अब यहां पर देखिए, यहां पर कुल मिलाकर के यहां पर जो पॉइंट ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि यहां पर देखिए समय का जो यूनिट है वो साल है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये जो हमारा ब्याज हमें बताया गया है कम करके, इसको भी हमें साल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब एक साल या एक वर्ष में कितने महीने होते हैं, तो एक साल में होते हैं 12 महीने होते हैं। कितने महीने होते हैं, 12 महीने होते हैं। ठीक है, तो चलिए अगर हम अपने इस ब्याज को अगर हम सालाना के हिसाब से बदलना चाहें तो यहां पर देखिए, तब वार्षिक ब्याज दर, तब वार्षिक ब्याज दर कितना हो जाएगा, यहां पर तब वार्षिक ब्याज दर बराबर, तो ध्यान दीजिएगा यहां पर 85 पैसे जरूर लिखा हुआ है, लेकिन जब हम इसको रुपए में लिखेंगे तो रुपए में हम यहां पर दशमलव लगाकर लिखेंगे, ठीक है, 0.85, ठीक है। तो जब हम दशमलव लगा देते हैं तो ये रुपए में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब ये हर महीने के हिसाब से है, हमें पूरे साल का ब्याज दर चाहिए। यहां पर हम क्या करेंगे, हम यहां 12 से गुणा कर देंगे। जब 12 से गुणा करेंगे तो देखिए क्या आएगा, 12 पंजे 60, हासिल लगा 6, 12 अट्ठे 96, 96 और 6 हो जाएगा 102, और यहां पर 2 अंक पर दशमलव लग जाएगा। यहां पर 10.20 यानी कि 10.2 रुपए हुआ, इतना परसेंट, सॉरी ये रुपए नहीं लगेगा, इतना परसेंट हुआ कैसे, वार्षिक ब्याज, ठीक है, वार्षिक ब्याज। तो देखिए वर्ष में कितना आया, देखिए हमें कितना बताया गया था, महीने में 85 पैसे तो ही लगेगा बस, लेकिन इसको जब हमने वार्षिक में कन्वर्ट किया तो ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है 10 रुपए 20 पैसे, ठीक है, आप समझ पा रहे हैं। अब यहाँ पर इसका मतलब ये हुआ कि अगर 100 रुपए लिया या दिया गया है, 100 रुपए अगर मूलधन है तो एक माह में तो इसका ब्याज लगेगा, एक माह का जो ब्याज होगा वो तो सिर्फ और सिर्फ 85 पैसे होगा, लेकिन अगर यही 100 रुपए एक साल के लिए अगर देखा जाए तो एक वर्ष का जो ब्याज होगा वो कितना होगा, यहाँ पर होगा 10 रुपए 20 पैसे, ठीक है। तो यही होता है इसका मतलब। अब आइए हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मूलधन 3 लाख है, तो चलिए लाख में 5 जीरो लगते हैं तो यहाँ पर 5 बार जीरो मैंने लगा दिया। इसके बाद गुणे दर कितना है, तो दर है 10.2। देखिए दशमलव के बाद जो जीरो होता है उसको हम नहीं लेते, सबसे पीछे वाला, तो इसको हम एक ही अंक ले रहे हैं। समय कितना है, 4 वर्ष और बटे में क्या हो गया 100। अब यहाँ पर 0 से 0 क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर कुल मिलाकर के कितने हो जाएंगे, तो देखिए क्या बचे हैं, यहाँ पर बचे हैं 3000 और यहाँ पर गुणे, और यहाँ चलिए 4 का भी इसमें गुणा कर दे रहे हैं, 4 दूनी 8, 0, 4 1 का 4, एक अंक पर दशमलव, ठीक है। चलिए हम लोग इसका गुणा कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो देखिए 3 अट्ठे 24, हासिल लगा 2, 3 का 0 में करेंगे 0, 0 और 2 2 और 3 चौका 12, तो अभी तो 3 का हुआ है इतने में, अभी पीछे 3 जीरो है, यहाँ पर हम 3 जीरो लगा ले रहे हैं। इसके बाद एक अंक पर हमें दशमलव लगाना होगा, तो एक अंक पर दशमलव यहाँ पर हम लगा देंगे। अब देखिए यहाँ पर दशमलव के बाद जीरो का मतलब नहीं होता है, तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, 10,000, लाख कितने हो गए, 1,22,400 रुपए ये ब्याज के रुपए आ रहे हैं। तो देखा आपने यहाँ पर हमारा कितना छोटा सा ब्याज हमको दिखाया गया, लेकिन जब हम लोगों ने इसका साधारण ब्याज जोड़ा तो साधारण ब्याज इसका कितना आ रहा है, 1,22,400 रुपए। अब देखिए बहुत से लोग बोलेंगे कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, या फिर अगर EMI में अगर हम इसको कन्वर्ट करें तो देखिए वो भी इसके लमसम में होगा, वो भी लगभग इसी के आसपास ही आएगा, थोड़ा कम अधिक आएगा। लेकिन एक आंकड़ा आपको मिल गया कि अगर नॉर्मली भी साधारण ब्याज भी जोड़ा जाए तो करीब 1.25 लाख के करीब करीब ये आ रहा है। तो इस तरह से हम अपने ब्याज की गणना आसानी से कर लेंगे। अगर आपको फिर भी कोई कंफ्यूजन हो फ्रेंड्स तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।